अब देखो ज़्यादा तर टेम यार मैं लड़ाई से दूर नहीं भगता पेटी वराने की कोशिश करता हूँ लेकिन यहां पे बहुत दिनों बाद उल्टे सीन होते हैं तो भाई लो कैसे हो तो यार वेलकम दी बैक बैक दी वेलकम और स्वागत यह आपका एक बिराण न्यूट देखो हर बार मैं गलत सीन बोलता हूँ लेकिन यहां गलत सीन नहीं गलत सापों से भरे पड़े पड़े पपज दें वाइल गेम प्रिवीडियो में और यार कसम से ऐसा लग रहा था जैसे पबजी कम साप सीटी जादा खिल लाओं बस भरक इतना था कि सारे साप मेरे कोई डसेंगे और मैं खुद साप नहीं बन सकता खैर जो भी हो फिलाल अभी यहां नोवो आरक हैं और सुकर है यहां पर सुरुवात में कोई साप नहीं होता लेकिन इस भो गोली किसी और को पेल ला था वह शायद इसको पेल था जिसको मैंने अभी नौक किया लेकिन उसकी गोली की चपेट में मैं आ बाद अब लूटरे होते हैं और इनके टीमिट लोग भी यहीं पे हैं तो इस अकेले खंटेनर के अंदर दो बंदे बैठे होते हैं फुटिश टैप के नाम पे ये लोग कद्दू कुछ नहीं देते और जहां तक मेरे को पता है एक बंदा जो हिल या था ना यहां अंदर वो गलती से हिल जा होगा और भाई बहुत पस्तारा होगा इनके टीमेट की पेटी यहीं मुग के सामने बनाई और यहीं बैठे पड़े हैं और भाई पे पावरेंजर वाली ड्रेस थी खेर जो भी यह बॉट को लूट रहा था तो जिसकी भी पेटी थी हमने लूट ली अब आगे जा रहे हैं बागी बन्दे पकड़ने और आगे भी सेम टू सेम यही सीन चलेंगे बिल्कुल सेम टू सेम और हमारे ये वाले भाई पडोसियों की तरह यहां खड़े होके सब कुछ सुन रहे थे बन्दा सामने तक नहीं आया खड़ा था बिल्कुल तो मैंने ही पकड़ लिया कि यहां पर भी लगभग लगभग सेम टू सेम वही चीज़ होती है मेरे को लगा एक बन्दा है हलवे में पकड़ूंगा इसे चड़ जाओ पर कंटेनर के अंदर बाद मैं देखता हूँ पीछे बिल्कुल किनारे पे एक और बन्दा बैठा पड़ा है और वो बन्दा पूरा का पूरा नंगा बैठा पड़ा था सिवाए एक चस्मे के चस्मा जरूर पहना था भाई ने और यहां पे कई सालों बाद मैं एक फ्रेर मगा लेता हूँ और लूटते लूटते ही एक और टीम के बंदे बगते गया आते हैं हाँ यहीं पे उतरे थे यह लोग खबर हमको बिल्कुल नहीं थी तूने भी पकड़ता हूँ और सापो का चक्कर लगभग अभी से चालू हो गया है बंदा कंटेनर के उपर लेटा पड़ा था खेर टाइम आते ही वो उटके भगना चालू कर दिया था लेकिन यार एम के चौधाती हाथ में हलवा नी चला यहाँ पे सिधा पकड़ लिया अब बंदा नौक पड़ा है मेरे को लगा एक आदी बंदे उंगे जाके पकड़ लेते हैं लेकिन ये तो दो-तीन बंदे यहीं पे बैठे हुए थे और कोई भी आदमी बगेर नसे में हुए ऐसा नाम रखी नहीं सकता मैं मानता ही नहीं यह बात पूरे नसे में नाम रखाए भाई ने कि अधिक और आगया कि अधिया कि अधिया कि यार बॉट भी मानो याना मानो बहुत जाता बहुत जाता चलाक हो रखे हैं पेटि अब मैं बना रहा हूँ सारी मैंनत हम लोग मिलके कर रहा है और लूट कौन रहा है पेटी को एक बहुत लूट रहा है पेटी को वह बहुत ही बड़ीया पब जी केर जो भी ओ इसी के साथ ये नो वो खाली हो चुका है अब इनका आखरी बंदा या तो इधर आया ही नहीं या तो भाई ने कहीं पे कैम बिचा दिया खैन हम लोग वहाँ से निकल लेते हैं और उधार आते हैं जहां पे फ्लर चलिया बिल्कुल ओपन में मगाएं तो गलत सीन होने वाले हैं लेकिन इससे पहले कि गलत सीन हो जाए हम देड़ बेड़ बात कर लेते हैं हमारे सपॉंसर की तो यार इस एप या फिर वैपसाइट का नाम है वान एक्सपेट जिसके माज़त से आप कई सारे गेम्स किरकेट, फुडबॉल, बॉली बास्केट बॉल और इस्पोर्ट्स अगेरा पे बैट बूट लगा सकते हो साथ ही साथ इसमें आपको साथ जार रुपे तक का बोनस मिलेगा अगर आप मेरा प्रोमो कोड यूज करते हो जो कि कमेंट सेक्शियों में दिया गया होगा तो हाँ यार अगर आपको इस सब चीज का सौक है आप इस एप को ड्राय कर सकते हो इसके लिंक कमेंट सेक्शियों में होगी बिल्कुल टोप में अब अपने पहले सस्ते सप्रे में मैंने डेमेज तीनों के तीनों बंदे को दिया लेकिन एक भी नो को कि नी दिया वहाँ पे खैर जैसे तैसे करके दो बंदों की पेटी बन चुकी है और एक बंदा वही डिरॉप के पीछे है अब चौथा बंदा या तो कहीं लेटा पड़ा है या तो यहाँ पे है ही नहीं कुछ तो सीन पक्का है और यहाँ पे काम समझ के करना पड़ेगा देखो उनका चौथा बंदा बिल्कुल गाय भुगा पड़ा है वो कहीं पे भी लेटा हुआ पाया जा सकता है तो यहाँ पे मैं फ्लैंक तो पेल देता हूँ वो भी बगैर गाड़ी के बस इदर उदर भागे जा रहा हूँ इस उमीद में कि उस बंदे का हलका साब कुछ भी दिख जाए मैं पेटी बना दू खड़े हो के खैर यहाँ पे आता हूँ मेरा टीमेट वही से गुलिया पे लाए और दिखता है आखिर बंदा और बंदा दिखता जरूर है लेकिन मैं कद्दू कुछ नहीं उखाड़ पाता बंदा वापिस कार में चला गया अब देखो यार इतना लंबा फ्लैंक पेली दिया है तो क्यों ना थोड़ा और उपन में भग लेता हूँ क्या पता तब जाके पेल सकूँ फिर भी नहीं प और इस मैच में मैं समझ गया थैयार बॉटों को मेरे से कुछ न कुछ दिक्कत जरूर चल लिए उस बंदे को यहां दूर से इतनी मेहनत से बगबुक के पकड़ा मैंने आखिरकार और वो बॉट आके उसकी पेटी बनाने में तुलाए वो भी लेट के फाइरिंग दे रहे और अब सांप का चकर मौच चटक कर चलू हो चुका है और यह खतम नहीं होगा अब इस वाले बंदे को मैंने थोड़ा सा डेमेज पहले ही दे दिया था लेकिन भाई उसके बाद भी उसके बावजूद भी पीक करे जा रहे हैं अब देखो इतनी चौड़ ना तब ही आती है जब आप पे कोई महंगी गन पड़ी हो और यहां पे हमारे भाई पे रुजा उठाने के बाद भी लालच कम नहीं हुआ है तो मैं एक और डिर अप रूटने आता हूं और हमारे साथ और भी बंदे आते हैं और यहीं पे अगर वो बंदा कार में होता ना अभी तक गायब हो चुका होता बिल्कुल गोली लेकिन यार बंगी पलट जाती है और भाई के साथ दोका हो जाता है अब पेटी वनेगी और इस मैच में मेरे ख्याल से ये दो आखरी बंदे थे जो लेटे वे नहीं थे क्योंकि इसके बाद ना जितने भी बंदे से लड़ूंगा सारे के सारे लागबाग सारे के सारे लेट के खेले होता है बहुत दिक्कत होने वाली है और हाँ जोन भी इसी तरफ का बनाए तो हाँ यार इस जोन में सिर्फ और सिर्फ साप ही पाय जाते हैं और देखो गाड़ी यहां से बदलता हूँ ये सोचके कि बंदे गुसके पेलूंगा लेकिन उतने में ही साप हमला कर देते हैं अब पहले मेरे को लगा यार बंदे चोड में खेल ले हैं बिलकुल उपर पहाड़ी पे चड़े हैं क्या पता ढंक से खेलेंगे क्या पता खड़े होके खेलेंगे तो मैं बोलता हूँ अपने टीमेट को भाईया जल्दी से बैठ जाओ उपर जा रहे हैं चोड चोड में लड़ाई करेंगे लेकिन उपर जाने के बादना मेरी सारी की सारी चोड खतम हो जाती है बिलकुल मिट्टी में मिल जाती है अब ऐसी हरकत क्यों होती है यार आपको अभी पता चल जाएगा मैं गाड़ी गुमाता हूँ और देखो नजारे अब यहां पर मैंने सिर्फ और सिर्फ एक राउंड मारा उत्रे में ही मेरे को तीन साप दिक है यार चौथा भी वहीं कहीं लेटा होगा और अभी तो और भी साप आने वाले है अब देखो ज्यादा तर टेम यार मैं लड़ाई से दूर नहीं भगता पेटी वराने की कोशिश करता हूँ लेकिन यहां पर बहुत दिनों बाद उल्टे सीन होते है और इन सापों की टोली की वज़ा से मेरे जैसे धीट हद से जदा धीट बंदे को भी हार माननी पड़ती है यार मैं भगते वाया मेरी फट के चारों गई थी इस पहड़ी पे साप और उधर पहड़ी पे भी मनने मेरे ख्याल से लेटे ही पड़े हूंगे लेट के ही सपने पेल रहा होगा तो मैं इस घर पे आता हूँ ये सोचके कि कोई दिक्कत नहीं है यहां से पेटिया बनाएंगे और उत्रे में ही एक जो पीछे पहड़ पे लेटा था वो उड़ जाता है और जहां तक मेरे को पता ये बन्दा ना पच्चतार आओगा पच्चता के बिल्कुल रोने को आगया होगा क्योंकि जैसी बन्दा साप बनने से हटता है जैसी हमारे भाई खड़े होते हैं सीधा पेटी बनती है उनकी तो यार दुप्त हो गई क्यार मैं आगे वाली टोली से लड़ने लगता हूँ लेकिन उतने में ही और बन्दे आ जाते हैं और इधर बे सर्मों की तरह मैं M24 और Atex मांग जरूर लेता हूँ लेकिन सीन क्या होता है जो आगे पहाड पे बन्दे थे वो भी गाय और पीछे पहाड पे लड़ाईया चल जाती है तो यार जाना ही पड़ेगा नहीं तो देखो 30 किल कद्दू भी नहीं होने वाले और वैसे भी नहीं होते है यार एक किल से एक किल से चूख जाता हूं खेर गाड़ी लेके मैं चलता हूं और यहां पर सापी साप बैटे होते हैं लेकिन लड़ना तो पड़ेगा अब दोसाप की पेटी बनाई लेकिन ये लोग जुन्ड में बैटे थे यानि कि दोसाप और होने चाहिए यहां कहीं और होता भी एक अब गाड़ी आती है मेरे को लगता यार आखिर कार आखिर कार जाके ऐसी लड़ाई होगी जहां पे कोई साप नहीं बनाऊगा लेकिन ये लोग पता है क्या करते हैं गाड़ी पीछे रोग दी अब वहां से साप बन के साप बन के हमला करेंगे बाई बहुती बढ़िया यहां पे पूरी लोबी लेट के खेलने वाली थी अब यार मैं कुछ क्या भी कैसे सकता हूँ ऐसी जगाओ पे लेटेंगे नहीं बन्दे तो क्या कद्धू करेंगे घर के नाम पे कुछ नहीं है यहां पे और यहां जड़ी पलत समोक मैं जस्ट कर कुरके मैं दो बन्दे और पेलता हूँ लेकिन अभी खतम नहीं हुए ऐसा और इसी लिए किसी से उधार नहीं लेना चाहिए क्योंकि वो लोग कभी भी वापिस मांग सकते अपना माल देखो यहां पे सीन क्या होता है आगे बंदे लेटे पड़े हैं मैं लडाई करने की कुछिस कर रहा हूँ लेकिन हमारे भाई मेरे पीछे पड़े हैं कि भाया हमारा एटेक्स वापिस कर दो यहां साप डसने आ रहे हैं और भाई को एटेक्स की पड़ी है अब यहां पर मैं चलांगे पेल देता हूं लेकिन बंदा दिक्ये नहीं देता उसके टीमेट की उसके मुग के सामने पेटी बना दी लेकिन भाई खड़े नहीं हुए तो हैर मैं बोलता हूं यहां से निकल लो क्योंकि नेड आएंगे अब सीधा अब गाड़ी से एक चक्कर मैंने पहले भी मारा था तब बहुत सारे साम थे लेकिन इस बार बस एक आकरी साम बाकी है तो एक और चक्कर लगाता हूं मैं फिर अब यहां पे हमारे भाई का नाम क्यों लिया गया है यार मेरे को जर्रा समझ नहीं है मैंने तो वैसे एक साम को पेला साम से क्या ले ना देना है भाई का खेर जो भी सीनों यहां पे जितने भी साम थे आखिर कार जाके खतम हो जाते हैं लेकिन अभी साम से पंगे खतम नहीं हुएं तो मैं इधर घर पे आता हूं और आगे बंदे भगरे होते हैं और यार यह बहुत जल्दी जाके साप बनने वाले हैं अब मैं पूरी चोड में बिल्कुल ओपन में खड़े होके सपरे पेल रहा था एक बंदे पे मेरे को लगा यार दो ही हैं दोनों के दोनों भगरे हैं लपेट लेता हूं और उतने में ही कोई मेरे ये एंटू फोर लपेट देता है एसी दैसी होगी हेल्थ की अब जिस तरफ वो यार बंदा भगरा है न वहां पर दबा के गूलिया चल ली हैं पंगे चल ले हैं और यार मेरे को कहीं से भी कहीं से भी नहीं लगता कि वो बंदा बचने वाला है या वो किल मेरे को मिलने वाली है तो मैं क्या करता हूं बूल बंदों की आपस में ही लड़ भिड़के बेटिया बन जाती है दुख बहुत होता है लेकिन यार हम क्या ही कर सकते हैं अब जो भी बचे कुछे बंदे हैं उनको ही पकड़ना होगा आगे अब सिर्फ और सिर्फ दो ही बंदे बाकी हैं दोनों के दोनों आगे कहीं लिटे हैं लेकिन देखो मेरी ये रोड पारकर के जाने में बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा भटरी है क्योंकि दोनों के दोनों अलग अलग जगा पे साप बनें और दोनों अलग टीम के हैं और दोनों लिटे हैं इसका मतलब यार अगर मैं खड़े हो के जाऊंगा न वो दोनों के दोनों मेरी बेटी बनाएंगे आपस मेरी लड़ेंगे तो मैं यहां से थोड़े नेट अब 3-3-4-4 नेट करने के बाद भी कंदू कुछ नियुकरता तो अब बस दो ही चीज की जा सकती है या तो करो जोनाने का इंतेजार या तो करो इतना इंतेजार की साप रेंग रूम के तुम्हारे सामने आ जाए और एक साप आ जाता है सामने और आखिर कार जाके हम रोट पार कर सकते हैं क्योंकि बस एक ही साब बाकी है और इसी के साथ जाके आखिर कार साब का चकर महँच से टककर खता होता है यार मैं गिन मी निपा रहा हूं कितने साप मैंने यहां पेले हूंगे खास कर उस पहड़ी पे जो भी टीम आ रही है हर कोई लेटर जा रहा है कैर आज के वीडियो में इतना भाई लोग यार बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए और हाँ भाई लोग तुम्हारा भाई अब से डेली नो लाइफ पे सट्रीम करेगा रात के 9 बज़े से और वहाँ पे बहुत सारे यूसी के गिववे होने वाले हैं और यार अगले महीने से अगर सब कुछ सही रहा तो यार मोबाईल का भी गिववे चालू करेंगे जैसे पिछली बार किया था तो हाँ यार मेरे को वहाँ पे फॉलो करना मत भूलना उस एब की लिंक डिस्क्र सब्सक्राइब करना मत भूलना उसके लिंक कमेंट सेक्शियों में होगी बिल्कुल टॉप में तो आज के डिए इतने भाई लों गयार बहुत बहुत सुक्राइब वीडियो देखने के लिए कल मिलते हैं बाई बाई झाल